नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। डिसार्मामेंट यानी निशस्त्रीकरण। इस दुनिया की परेशानियां कितनी कम होती अगर वहां पर हथियार ना होते, लेकिन यही तो नहीं हुआ है। जो हुआ है वह यह है कि तकरीबन 31 साल पुरानी ट्रीटी, जो निशस्त्रीकरण के लिए एक प्रमुख ट्रीटी थी, जिसे इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर missile force treaty कहा जाता था, वह ट्रीटी अब टूटने के कगार पर है। अमेरिका और रसिया के बीच हुई ट्रीटी में अब अमेरिका अपना हाथ पीछे हटाने के लिए कह रहा है। ये पूरी ट्रीटी क्या है, इसके इतिहास क्या है, ये इसका फर्क क्या पड़ सकता है, इस पे दुनिया के समीकरण में कैसा बदलाव आ सकता है, ये सारी बात जानने के लिए हमारे साथ हैं NewsClick के चीफ एंड एडिटर प्रबीर पुरकायस्था। तो सर, पहला सवाल यही बनता है, आखिरकार ये INF treaty है क्या, किन संदर्भों में शुरू हुई, इसका इतिहास क्या है और आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि अमेरिका इस ट्रीटी से बाहर निकलने के लिए कह रहा है?
देखिए, शुरुआत इससे होती है कि जब एक न्यूक्लियर न्यूक्लियर आर्म्स रेस, मतलब नाभिकीय अस्त्रों के बनाने पर एक रेस लगी थी, होड़ थी कि कौन कितना अस्त्र बनाएगा। और इसके पीछे एक समझ ये थी कि अगर हम ज़्यादा अस्त्र अपने पास नहीं रखेंगे तो कोई भी देश जिसके पास नाभिकीय अस्त्र है, न्यूक्लियर वेपन्स है, तो हमारे ऊपर अगर वार करेगा तो हमारी क्षमता होनी चाहिए उसको, इसके बावजूद कि हमारे 90% अस्त्र जो है नाभिकीय अस्त्र ख़त्म हो चुके होंगे, फिर भी हमारी कैपेबिलिटी होनी चाहिए इसका पलटा जवाब देके उनको भी विध्वस्त कर देना। तो एक डिस्ट्रक्शन कितना बढ़ सकता है इस तरह के बड़े-बड़े अस्त्रों, माने इनकी रेंज, इनकी साइज, मेगाटनेज, एक, एक नाभिकीय अस्त्र की कितनी मेगाटन साइज होगा, ये सब संख्या और साइज दोनों में एक रेस के तौर पे थी। तो ये करीब साठ, साठ के दशक में ये बात आगे आई कि अगर इस तरह चलता रहा तो इसका कोई अंत तो है नहीं, क्योंकि करीब करीब साठ सत्तर हज़ार ऐसे वॉरहेड्स बनाए जा चुके थे। तो ये ख़त्म कहाँ होगा, जबकि सिर्फ 400 न्यूक्लियर वेपन्स के इस्तेमाल से पूरा समाज, हमारा पूरा सिविलाइजेशन विध्वस्त हो जाएगा, ये तब तक वैज्ञानिक उसको साबित कर चुके थे। तो ये आया कि सत्तर हज़ार नाभिकीय अस्त्र और 400 से ही दुनिया का सफाया हो जाएगा, इंसान नहीं रहेगा। तो इस, इसकी जो बहुत बड़ी व्यवधान है, इसको घटाने के लिए तब कहना शुरू किया कि एक न्यूक्लियर रिस्ट्रेंट रजीम हो जिसपे संख्या घटाई जाए। तभी भी इस बात को नहीं आई, बात नहीं आई थी कि पूरे नाभिकीय अस्त्रों को, न्यूक्लियर वेपन्स को दुनिया से मिटा देना चाहिए। सिर्फ बात आई थी अगर नाभिकीय अस्त्र आप रखोगे तो उसका संख्या कम होनी चाहिए। न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का वो एक पहलू ये भी था कि दूसरे मुल्क हम नाभिकीय अस्त्र नहीं बनाएंगे इस बात पे कि जिनके पास ऐसी अस्त्र है ये कभी ना कभी पूरी डिसआर्मामेंट, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट करेगी। तो न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट कभी हुआ नहीं, वो अलग बात है। पर यह बात ज़रूर है कि सत्तरवें दशक में कम से कम ये समझ आया कि ये Mutually Assured Destruction की क्षमता अगर दोनों देश के पास होता है, इस वक्त इस इस इशू पे अमेरिका और सोवियत रूस, तो ये वहाँ तक न्यूक्लियर रेस सीमित रहे, इससे ज़्यादा ना बढ़े, इसीलिए कुछ कुछ निरस्त्रीकरण की कदम उठाई गई थी। तो तीन मुख्य ट्रीटी थी उस वक्त। एक था एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी, जो ये कहता था कि अगर मिसाइल शील्ड नहीं होगा किसी के पास तो ज़्यादा नाभिकीय अस्त्र बनाने की ज़रूरत नहीं होगी, जो कि एक तथाकथित डिफेंसिव शील्ड है। उसका असर ये था कि उस शील्ड को क्या कहते हैं, उसको शील्ड को बेकार करने के लिए अस्त्रों की संख्या ना बढ़ाई जाए, मिसाइल की संख्या ना बढ़ाई जाए, इसके जगह पर शील्ड ही ना बनाया जाए। ये एक पहला कदम था जिसको Nuclear Restraint रेजीम कहते हैं कि हम निरस्त्रीकरण तो नहीं कर रहे हैं पर हम न्यूक्लियर रेस को घटा रहे हैं। तो एक पहला कदम था। दूसरा कदम ये था कि जो इंटरमीडिएट-रेंज मिसाइल जिसने आप जिसकी आपने जिक्र की कि 500 किलोमीटर से लेकर साढ़े पाँच साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर इस इस रेंज के जो वेपन्स है उसको हम डिसमेंटल कर देंगे, उसको रखेंगे नहीं। अरे ख़ास तौर से यूरोप की प्रेशर थी उस वक्त कि यूरोप को एक थिएटर ऑफ कंपटीशन ना बनाए, तो दोनों देशों से उनका ये था अपील था कि आप यहाँ से न्यूक्लियर वेपन्स का एक थिएटर ना बनाने का मतलब है कि इंटरमीडिएट-रेंज मिसाइल्स को आप हटा लें। तो ये जो ट्रीटी है तब साइन हुई थी जब ये करीब करीब समझ में आ गया था। रोनाल्ड रीगन जो पहले स्टार वॉर्स की प्रपोजल दिया था, जिससे कह रहा था कि नहीं हम तो पूरा आसमान को ढक देंगे ताकि कोई हमारे ऊपर न्यूक्लियर वार नहीं कर पाएगा, उन्होंने भी मान लिया था कि nuclear wars are not winnable, नाभिकीय अस्त्रों की कोई जंग जो है कोई जीत नहीं सकता। तो इसके तहत INF ट्रीटी एक कदम था। तीसरा कदम था जिसको सॉल्ट ट्रीटी, जो बाद में स्टार्ट और न्यू START Treaty में बदला, जिससे संख्याओं, कितने संख्या की नाभिकीय अस्त्र है उसका संख्या भी कम कर दी गई। और आप देख सकते हैं सत्तर हजार से जब शुरू हुआ था ये कदम तब से कितना घटी है नाभिकीय अस्त्र, आप देख सकते हैं न्यूक्लियर वेपन्स कितनी घटी है। तो ये तीन जो ट्रीटीज थी, ये ट्रीटीज की दो अभी ख़त्म हो रहा है। एक तो 2002 में अमेरिका इससे निकल गया था, अब INF ट्रीटी की इसका मकसद है कि आप 500 भी किलोमीटर से लेकर साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर की अस्त्र भी आप शामिल कर सकते हो, संख्या बढ़ा सकते हो, नया एक, एक रेस शुरू कर सकते हो। इसके साथ साथ ABM ट्रीटी क्योंकि ख़त्म हो गया था पहले, तो अब डिफेंस शील्ड बनाने की, जो कि सत्तर के दशक में मान लिया गया था कि शील्ड बनाना संभव नहीं है, और शील्ड बनाने का मतलब है न्यूक्लियर वेपन्स की फिर रेस चलेगी, चलती रहेगी, तो वो उस उससे हटके अब एबीएम शील्ड बनाने की बात Trump ने चंद दिन पहले उसकी घोषणा की कि हम शील्ड बनाएंगे और कहीं भी कोई भी ऐसे नाभिकीय अस्त्र नहीं होगा जिसको हम उसको ख़त्म नहीं कर सकते, ज़मीन पर, समुद्र पे, आसमान पे। तो ये मतलब है कि एक न्यूक्लियर स्ट्राइक के ज़रिए हम इन चीज़ों को, न्यूक्लियर अस्त्रों को ख़त्म कर सकते हैं, मिसाइल की स्ट्राइक से ख़त्म कर सकते हैं। तो एक विनेबल न्यूक्लियर वॉर कि हम नाभिकीय जंग जीत सकते हैं, जो रोनल्ड रोनाल्ड रीगन का कथा था, स्टेटमेंट था कि हम अब समझ चुके हैं कि nuclear wars are not winnable, उससे हटके Trump इस वक्त winnable nuclear wars, nuclear war जीतने की ये उसका पूरा लगता है कि वो उसकी रणनीति बन रही है।
बहुत अच्छी बात की आपने, विनेबल सिचुएशन में Trump जाना चाहते हैं अमेरिका को लेकर के। तो अगर इसी संदर्भ को देखें तो केवल जो रूस पर उन्होंने आरोप लगाया कि वो ऐसे हथियार बना रहा है जिससे इस ट्रीटी का उल्लंघन होता है, तो जो रूस का पक्ष है वो बहुत लोग जानते नहीं है, वो मीडिया अखबारों में आया भी नहीं, केवल यही दिखता है कि अमेरिका ने आरोप लगाया। तो ये दोनों घटनाक्रम, ये दोनों चीज़ें मिलकर कैसे आगे बढ़ी होंगी कि ये स्थिति पहुंची है?
देखिए, इनका कहना है कि रूस INF ट्रीटी का उल्लंघन कर रहा है क्योंकि उसका एक खास न्यूक्लियर मिसाइल है, न्यूक्लियर केपेबल मिसाइल है, जिसके मतलब कि मिसाइल के ऊपर आप न्यूक्लियर बॉम्ब रख सकते हैं, ऐसे मिसाइल उनका उस वो है और उसका रेंज 500 किलोमीटर से ज़्यादा है। ये सही है कि एक सामुद्रिक मिसाइल ऐसा रूस के पास है और ये अमेरिका के पास भी है, क्योंकि सामुद्रिक मिसाइल जो समुद्र के जहाज़ों में रहता है उस पर कोई पाबंदी INF ट्रीटी के तहत नहीं है। तो रूस का कहना है कि हमने ऐसा कोई कदम नहीं उठाया और INF ट्रीटी के अंदर ही प्रबंध है कि अगर इस तरह का कोई बहस होता है तो इसको रिजॉल्व कैसे किया जाए, कैसे अंपायर उसमें डिसाइड कर सकते हैं, अंपायर्स तब दोनों साइड की बात देखेंगे, जज करेंगे कौन सही है कौन गलत है, अपना राय देंगे। तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का, झगड़ा मिटाने का एक वहाँ पर प्रावधान है INF ट्रीटी के अंदर, पर अमेरिका कभी भी उस प्रावधान को इस्तेमाल नहीं किया। दूसरी बात, रूस ने अमेरिका पे दो आरोप लगाया है कि INF ट्रीटी का उल्लंघन अमेरिका ने कैसे किया है, और जो वेपन्स एक्सपर्ट हैं उनका मानना है कि रूस का जो चार्ज है एक हद तक सही है, क्योंकि जो मिसाइल बैटरीज उन्होंने रूस के बॉर्डर में लगाए हैं तो उनका वेरिएंट, उसका एक अलग वेरिएंट है जो समुद्र में जहाज के में लगा हुआ है और वो वाकई INF ट्रीटी उल्लंघन करता है। और ये मिसाइल बैटरीज कह तो रहे हैं अमेरिका कि डिफेंस पर्पस के लिए है, पर एक्चुअली वही मिसाइल बैटरीज ऑफेंस के लिए भी, आक्रमण के लिए भी इस्तेमाल हो सकती है। तो एक तो ये बात है। दूसरी बात है, आजकल यूएवीज जानते हैं, ड्रोन्स जो हैं, ड्रोन्स भी इस तरह के मिसाइल में लगा हुआ आ सकते हैं। और INF ट्रीटी में ड्रोन्स के बारे में जिक्र नहीं था, क्योंकि 70 के दशक में, 80 के दशक में जब ये सब नेगोशिएशंस हो रहे थे, ड्रोन वारफेयर का सपना उस वक्त किसी ने देखा नहीं था। तो रशिया कह रहे हैं कि इसको मिलाना चाहिए INF ट्रीटी में। अब इस तरह के ड्रोन के ऊपर INF जो वायलेट करता है, ऐसे आप मिसाइल्स नहीं लगा सकते। अमेरिका ये भी कह रहा है कि चीन, भारतवर्ष ऐसे देश भी बड़े पैमाने पे INF उल्लंघन करता हुआ मिसाइल्स है उनके पास, पर ये कभी नहीं कहा कि इनको भी INF ट्रीटी के अंदर शामिल किया जाए, क्योंकि INF ट्रीटी मूलतः अमेरिका रूस के बीच में थी। ये कभी फ्रांस, इंग्लैंड के जो दूसरे नेटो देश है वो भी इसके अंदर नहीं थी, उनको भी बाहर रखा गया था क्योंकि उनका संख्या मिसाइल्स की इतनी कम है, तो उसके लिए किसी को इस पर चिंता नहीं थी। और चीन के बारे में सीआईए का जो रिपोर्ट है, क्योंकि सीआईए की रिपोर्ट पब्लिक होता है, तो जो एटलीस्ट पब्लिक है जिसको हम देख सकते हैं, उस पर यह कहना है कि चीन का बेसिक स्ट्रैटेजी ये रहा है कि उसके पास आईसीबीएम्स है, करीब 300 आईसीबीएम्स है, जिसके ज़रिए वो अमेरिका पे वार कर, कर सकता है अगर उन पर कोई नाभिकीय आक्रमण होगा तो। तो उनका कोई ऐसा प्रबंध नहीं है, कोई प्लान नहीं है जिससे वो न्यूक्लियर वारहेड्स बढ़ाना चाहते हैं। और उनका जो भी उनके कैपेबिलिटीज़ है ये कन्वेंशनल मिसाइल्स के लिए है, न्यूक्लियर मिसाइल्स के नहीं है। ये सीआईए के समझ है, हमारी और आपकी नहीं, ना कि रूस की ना चीन की। ये सीआईए ये कह रही है। सवाल यह है कि इन सब चीज़ों पे अगर सवाल सचमुच अमेरिका का था इसमें शक अगर अमेरिका का था तो इसको किसी नेगोशिएटिंग टेबल पे ना आके बात ना करके एकाएक इस तरह घोषणा करके नोटिस दे देना, लगता है कि इसके पीछे उनका सोच कुछ और है। इसीलिए मैंने कहा कि अगर सब चीज़ मिला के देखें, इनकी अभी मिसाइल रिव्यू के ऊपर इनका एक अभी डॉक्यूमेंट आया है, कुछ चंद दिन पहले ही आया है, उसमें जो कह रहे हैं देखें, अगर आप देखें कि टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स जो कि बैटलफील्ड न्यूक्लियर वेपन्स कहा जाता है, उसके बारे में क्या कहना है, और अगर इस ट्रीटी से निकल जाने की बात अगर सब कुछ इकट्ठा देखें तो साफ है कि अमेरिका को अब लगता है कि वो रूस को वो दबाना चाहते हैं और उसके लिए नाभिकीय अस्त्रों पर डोमिनेंट होना ये उनका ख्वाहिश है।
आपने बहुत महत्वपूर्ण अपने लेख में जिक्र किया है, जो अभी आपने टैक्टिकल बैटलफील्ड की बात की, कि इस पे बातचीत नहीं हो रही है। टैक्टिकल बैटलफील्ड छोटे जो क्षमता वाले न्यूक्लियर मिसाइल होते हैं या anti missile, anti nuclear shield जो बनाया गया है, अगर ऐसी स्थिति में है, एक प्रभुत्वशाली, एक प्रभुत्वकारी स्थिति में अमेरिका पहले से भी है, अगर ऐसी स्थिति में है तब तो Nuclear War जैसे खतरे और बढ़ते हुए दिख रहे हैं।
ये सभी लोग कह रहे हैं कि अगर आप थ्रेशोल्ड, मतलब जिसमें आप वार करने की स्थिति होती उसको आप नीचे करते हो, कहते हो कि मैं छोटा न्यूक्लियर बॉम्ब इस्तेमाल कर सकता हूँ, वो टैक्टिकल युद्ध के ज़रिए कोई ज, लड़ाई हो रही है, पहले था कि ये कोई भी लड़ाई होगा तो उस पर नाभिकीय अस्त्रों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। टैक्टिकल बैटलफील्ड का मतलब कि आईसीबीएम नहीं, एक दूसरे देश के ऊपर नहीं, आप बॉर्डर्स पे छोटी सी लड़ाई हो उस पर भी आप ऐसे अस्त्र इस्तेमाल कर सकते हो। ये टैक्टिकल बैटलफील्ड की बात पाकिस्तान हिंदुस्तान के बीच में भी हो रही है। तो ये टैक्टिकल बैटलफील्ड वेपन्स के बारे में सबने ये सबकी ये राय है कि ये न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड को कम कर देता है, मतलब न्यूक्लियर बॉम्ब इस्तेमाल करने का संभावना बढ़ता है इससे। दूसरी बात, अमेरिका इस वक्त जो कर रही है वो ट्राइडेंट मिसाइल है। ट्राइडेंट मिसाइल कई थर्मोन्यूक्लियर वॉरहेड्स मतलब हाइड्रोजन बॉम्ब उसमें उसके ऊपर रहता है। तो ये जो ट्राइडेंट मिसाइल है उसमें वो कह रहे हैं हम कि लो क्षमता वाली जो एक छोटा सा बॉम्ब होगा, नाभिकीय बॉम्ब तो ज़रूर, पर छोटा नाभिकीय बॉम्ब होगा, उसी ट्राइडेंट मिसाइल पे रख के उसको हम टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। तो आप सोचिए, हाँ, ये एक्चुअली छोटा न्यूक्लियर वेपन्स का मतलब हिरोशिमा जैसे बॉम्ब।
हिरोशिमा जैसा स्थिति हो सकती है।
अब एक सोचिए, सिर्फ सेम नहीं कि छोटा बॉम्ब है, ये भी है कि ट्राइडेंट मिसाइल पे है, जो कि अगर उसका सिग्नेचर देखे वो आईसीबीएम कभी भी थर्मोन्यूक्लियर हाई, बड़े हाइड्रोजन बम लेके वो भी हो सकता है, छोटा बम भी हो सकता है। तो हम क्या इस अगर रूस है, हम क्या वेट करेंगे ये बम हमारे शहर पे गिरे? अगर ये तो छोटी बॉम्ब है, ये तो सिर्फ हिरोशिमा साइज़ की बॉम्ब है, ये बड़ा बॉम्ब नहीं है, इसीलिए हमको रिटेलिएट नहीं करना चाहिए। या देखेंगे कि आईसीबीएम हमारे ओर आ रहा है और पलटा वार करेंगे, क्या होने वाला है, कोई वेट करेगा क्या? तो यही लोगों ने कहा है कि इससे वार का ये पलटा वार, ये जो न्यूक्लियर बॉम्ब रेस जो है, इससे और तेज़ होगा। और ये एक बहुत ही निहायत निहायत ही बेवकूफ़ी वाली बात है। कोई सोचता है कि टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन से डेटरेंस जो कहते हैं, ये जंग होने की संभावना घटेगी नहीं, बल्कि एक्चुअली जंग होने की संभावना बढ़ेगी।
अंतिम सवाल, दुनिया के दो बड़े देशों में ये दिक्कतें आई कि भाई वो छोड़ रहे हैं, लेकिन इस उथल पिथल की का कुछ ना कुछ प्रभाव तो हिंदुस्तान पे भी पड़ता होगा। वो सामरिक दृष्टि से इसको कैसे देख रहा है और कैसे इससे डील करेगा?
देखिए, हकीकत तो ये है, इस खेल में हम हैं नहीं कि अमेरिका और रूस एक दूसरे पर वार कर अगर करके आपस में दोनों को ख़त्म कर दे तो हम भी नहीं बचेंगे, दुनिया नहीं बचेगी। तो ये खेल अगर वो इस तरह चलाते हैं, सबके लिए बराबर खतरा है, उन देशों के लिए, हमारे देशों के लिए भी। रूस का जो काउंटर बात उन्होंने कही है कि ये अगर ये करे, ऐसे बात चीज़ें करेंगे तो हम अपना हाइपरसोनिक मिसाइल बनाएंगे, बना रहे हैं। और तीन चार उन्होंने मिसाइल की जिक्र किया, पुतिन ने पहले भी जिक्र किया था, अभी उन्होंने इस अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट के बाद फिर यही चीज़ कहा। उस पर किंजाल मिसाइल है जो हाइपरसोनिक है, मैक फाइव स्पीड से जाती है, तो कोई भी एबीएम शील्ड को वो, आ, उसको रोक रोक नहीं पाएगा, कोई एबीएम शील्ड इस तरह के मिसाइल्स को रोक नहीं पाएगा। तो हर तरह से ये विनेबल न्यूक्लियर वार दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा पैदा कर रहा है। रशिया इस पे सिर झुका झुकाएगा ये हो ही नहीं पाएगा। तो ये अगर Trump समझते विनेबल न्यूक्लियर वार की हम ये एक डायरेक्शन दें, तो रूस भी उसको उस डायरेक्शन को विफल करने के लिए उनको भी सामरिक शक्ति बढ़ाना, साथ साथ न्यूक्लियर स्ट्राइक कैपेबिलिटी बढ़ाने के अलावा उसके पास चारा बचेगा नहीं, क्योंकि घुटने टेक देने का देने की स्थिति किसी देश का इस वक्त है नहीं, जो कि इतना बड़ा देश है, ना चीन ना रशिया। वो तो देख ही रहे हैं, वेनेजुएला भी घुटना नहीं टेक रही है, छोटे छोटे देश भी इस वक्त घुटना नहीं टेक रही है। अब देख सकते हैं अमेरिका, Afghanistan, Iraq, Syria, Libya, सब जगह पे जाके क्या हाल अमेरिका का हुआ। उन देशों को तो हाल तो छोड़िए, उनकी हालत बहुत ही ख़राब हुआ है, सही बात है, पर अमेरिका भी उससे कोई फ़ायदा तो उठा नहीं पाया। तो ये सब देखते हुए ये दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा ज़रूर पैदा हो रहा है, पर दुनिया की जो जनमानस जो एक ज़माने में शांति के लिए सड़क पे आए थे, जब तक ये नहीं होगा तब तक अमेरिका, रूस ऐसे देशों में, वेस्टर्न यूरोप ऐसे देशों में जब तक लोग सड़क पे नहीं आएंगे, शांति की संघर्ष को जब तक तेज़ नहीं करेंगे, तब तक इसको इस रास्ते से अमेरिका को हटाना मुश्किल पड़ेगा।
हम्म, हम्म। शुक्रिया प्रबीर इस बातचीत के लिए। कभी सोचिएगा, अमेरिका पूरी दुनिया का जितना खर्च रक्षा पर होता है उसका 50% से अधिक करता है। उसके वक्तव्य क्या निशस्त्रीकरण ला पाएंगे? असंभव लगता है। देखते रहिए न्यूज़क्लिक।